नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम आंखों से जुड़ी कुछ ऐसी समस्याएं और उनके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि एक समस्या ये है कि आंखों में जलन होती है, आप जो है वो बर्निंग सेंसेशंस फील करते हैं आपकी आईज के अंदर। फिर दूसरा हम प्रॉब्लम देखें तो आंखों में जो है वो दर्द होता है और आंखें जो है वो लाल भी हो जाती है, कि जिसको हम कहते हैं कि आंखों में रेडनेस देखने को मिलती है। तो ये वाली जो आईज देखें तो ये वाली आईज जो है वो नॉर्मल है, उसके कंपेयर में यहाँ पे आप देखो तो आपको जो है वो रेडनेस यहाँ पे देखने को मिल रही है। फिर चौथी समस्या हम देखें तो आंखों में बहुत ज़्यादा जो है वो खुजली होती है, कि जिसको हम कहते हैं कि आपको आईज के अंदर इचिंग सेंसेशंस हो रहे हैं। पांचवी समस्या हम देखें तो आंखें जो है वो आपकी ड्राई हो जाती है और आंखों के आसपास जो है वो सूजन देखने को मिलती है। तो ये जो सभी हेल्थ प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी medicine और आई ड्रॉप के बारे में हम आज के वीडियो लेक्चर में सीखेंगे और ये सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे और जानेंगे ऑप्टिकल आई ड्रॉप्स के बारे में डिटेल में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मेडिकेशन है वो ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम ऑप्थाल्मिक प्रिपरेशन के अंदर जो है वो इंक्लूड करते हैं कि जो आंखों के रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, जो आइज़ रिलेटेड जो अलग अलग प्रॉब्लम्स है उसको ठीक करने के लिए ये आई ड्रॉप्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। अब उसकी लेबल वगैरह की और मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो उसको मैन्युफैक्चर कौन करता है, तो सायन हेल्थ केयर उसका मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और उसका मार्केटिंग कौन करता है, तो एंटर्ड फार्मास्यूटिकल्स जो है उसका मैन्युफैक्चर मार्केटिंग करते हैं कि जो मुंबई के अंदर लोकेटेड है। फिर उसका कंपोजिशन हम देखें कि कौन से सॉल्ट कंपोजिशन ये आई ड्रॉप्स के अंदर प्रेजेंट है, तो उसके अंदर जो कैम्फर प्रेजेंट है वो है अराउंड 0.01% जितना है, मेंथोल है 0.005% जितना, नेफाजोलिन भी है 0.05% जितना, फिनाइलेफ्रिन है 0.12% और benzalkonium chloride as a preservative इसके अंदर प्रेजेंट है 0.01% जितना। और इसको बनाया गया है स्टराइल एक्वियस बेस के अंदर की जो स्टराइल वाटर होता है उसमें ये आई ड्रॉप्स जो है वो बनाए गए हैं। तो जो बात करके कि आगे भी हमने जो देखा कि आंखों की जो पांच या छह अलग अलग समस्या है, जैसे कि आंखों में रेडनेस हो जाती है, वहाँ पे दर्द होता है, एलर्जी हो गई है आंखों के अंदर के जिसके कारण वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, आपको इचिंग होता है यानी कि खुजली होती है, आंखों में से पानी आता है और आंखों में सूजन जैसा देखने को मिलता है जो पफीनेस हो जाती है। तो ये सभी प्रॉब्लम को ये ऑप्टिकल आई ड्रॉप्स जो है वो सॉल्व करते हैं। तो ऐसे अलग अलग बीमारियों के बारे में आपको सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट उसको आप ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो बुक की डिटेल है और इस तरह से इसके अंदर कंटेंट दिया है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो सिस्टाइटिस है तो उसका इंट्रोडक्शन है, फिर कोजेज है, सिम्टम है, उसी तरह से आ, कोई बीमारी है तो उसके medicine के ऑप्शन दिए गए हैं, साथ में डोज है, फिर जो medicine है उसके पिक्चर्स वगैरह भी आपको सही से यहाँ पे दिए गए हैं। तो अगर आपको ये बुक को ऑर्डर करनी है तो दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं और ये जो बुक है वो कम्प्लीटली कलर कॉपी आएगी कि आप ये जो वीडियो में आप देख रहे हैं इस तरह से मल्टी कलर बुक आपको जो है वो अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगी। तो अभी ऑर्डर करें, ये दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। लेबल की स्टडी कर ले अच्छे से तो यहाँ पे 10 एम एल का ये आई ड्रॉप हमारे पास अवेलेबल है कि जिसके अंदर 10 एम एल जितना ये कंटेंट प्रेजेंट है। स्पेशली आंखों को ठंडक देती है और रिफ्रेशिंग एंड मॉइस्चराइजिंग रखने में ऑप्टिकल आई ड्रॉप्स you जो है वो मदद करते हैं और यूज़ किए जाते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि ये सिर्फ और सिर्फ आइज़ के लिए ही यूज़ करना है और अगर आपको कोई इरिटेशन होता है ये आई ड्रॉप्स को डालने के बाद तो तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए और दूसरा अल्टरनेटिव जो है वो यूज़ कर सकते हैं। Because आंखों में डालने के बाद मान लो कि तुरंत ही आपको कुछ ऐसा हो रहा है तो medicine को तुरंत चेंज कराएं। वर्किंग की बात करें कि ये जो है वो काम कैसे करता है तो उसके जो इंग्रेडिएंट है वो स्पेशली एंटी एलर्जिक कैटेगरी में आते हैं और एंटी हिस्टामाइन की जो स्पेशली ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं कि जो रिस्पॉन्सिबल है सूजन के लिए, रेडनेस के लिए एंड ईचिंग के लिए, कि जो कुछ ऐसे केमिकल हमारे शरीर में रिलीज होते हैं कि जो जहाँ पे रिलीज होते हैं वहाँ पे सूजन आ जाती है, रेडनेस आ जाती है और आपको खुजली होती है। तो उसके अंदर जो ये फिनाइल एफ्रिन है, नेफाजोलिन है कि जो anti allergic anti histamine categories के मेडिकेशन है तो वो आपको हेल्प करते हैं। फिर जो मेंथोल है और कैम्फर है वो कूलिंग सेंसेशंस देते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पे देखो तो लिखा है कूलिंग और रिफ्रेशिंग एंड मॉइस्चराइजिंग, जिससे आंखों में जो ड्राइनेस होती है, सूजन होती है, आंख में से पानी आता है, वो सब प्रॉब्लम्स ठीक होते हैं। अब उसके डोज के बारे में समझ लेते हैं तो खासकर 2 से 3 ड्रॉप्स डालने होते हैं एक बार, और वो दिन में 2 या 3 बार आप जो है वो डाल सकते हैं, पर उसको ओवरडोज में कभी भी यूज़ ना करें। तो स्पेशली क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा आपका कंप्यूटर वर्क हो गया है या फिर आपने काफ़ी ज़्यादा स्टडी की है या फिर लेट तक जागना हुआ है, उसके कारण आंखें दर्द कर रही है या फिर आंखों में कोई इन्फेक्शन हुआ है, एलर्जिक रिएक्शंस हुई है, तो ऐसे कंडीशन में ये आई ड्रॉप्स डालने से काफ़ी ज़्यादा जो है वो राहत मिलती है। अब उसकी प्राइस हम देखें तो जो उसकी जो लेटेस्ट प्राइस है 2024 के अकॉर्डिंग टू एक सौ उन्नीस रुपये में आपको ये जो है वो बॉटल मिल जाती है, टेन एम एल की आती है। अब उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो स्टिंगिंग जैसा आप फील कर सकते हैं, जैसे कि कोई चींटी काट लेती है, ऐसा कई बार कुछ लोगों को फील होता है कि जैसे कि चींटी के काटने जैसा एहसास होता है।
और दूसरी कोई साइड इफेक्ट है तो विजन ब्लर हो जाना, फोटोफोबिया जैसा कि मतलब प्रकाश आप सहन कर नहीं पाते, मतलब कि आप लाइट के सामने देखें तो आपकी आंखें बंद हो जाती है। तो ये से कुछ साइड इफेक्ट कुछ लोगों के अंदर देखने को मिलती है ये आई ड्रॉप्स डालने के बाद। और अगर ये साइड इफेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हो रही है तो तुरंत ये आई ड्रॉप को यूज़ करना आप बंद कर दें। तो ये एक सेफ्टी एडवाइस रहेगी ये ऑप्टिकल आई ड्रॉप्स को लेकर। तो यहाँ पे मिल्स मैं आपको फिर से रिमाइंडर देना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है उसको आप ज़रूर से ऑर्डर करें। बुक को ऑर्डर करने के लिए यहाँ पे दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब वार्निंग्स की हम बात करें तो अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी या फिर एलर्जी है, इसके जो इंग्रेडिएंट के जो आगे हमने कंटेंट डिस्कस किया, इसमें से कोई भी कंटेंट की आपको एलर्जी है तो उसको यूज़ ना करें। फिर अगर आपने पास्ट में ये आई ड्रॉप को यूज़ किया था और उसके कारण कोई एलर्जिक रिएक्शन हुई थी या फिर इसी के जैसा कोई सिमिलर आई ड्रॉप्स कि जिसके अंदर इंग्रेडिएंट सेम थे, जस्ट कंपनी का नेम चेंज हो गया था, तो भी आप उसको यूज़ ना करें। और नेफाजोलिन या फिर फिनाइलेफ्रिन की कोई आपकी मेडिकल हिस्ट्री रही है एलर्जी रिलेटेड, तो भी ये आई ड्रॉप को यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी कैटेगरी की हम बात करें तो अगर आपको प्रेगनेंसी में ये आई ड्रॉप यूज़ करने हैं तो जो आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर है उनको भी कंसल्ट करें और साथों साथ जो आपके गायनेकोलॉजिस्ट है उनको भी कंसल्ट करें और उसके बाद ही इसको प्रेगनेंसी में यूज़ करें। ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस देखें तो जो मोनो एमाइनो ऑक्सीडेज इनहिबिटर्स दवाइयाँ होती है या फिर जो बीटा ब्लॉकर्स होते हैं कि जो स्पेशली ऑप्थेल्मिक आई ड्रॉप्स के रूप में भी आते हैं, तो वो आई ड्रॉप्स आपको प्रिस्क्राइब किए गए हैं, तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में ऑप्टिकल आई ड्रॉप को यूज़ ना करें। तो यह खास सावधानी रखनी है कि अगर आपको बीटा ब्लॉकर्स कैटेगरी के जो आई ड्रॉप्स होते हैं जैसे कि और टीमोलॉल का एक आई ड्रॉप्स आता है, तो उसके साथ आप कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें या फिर एक बार आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कंसल्ट करें और उसी और उसके बाद ही ये मेडिकेशन को आप यूज़ करें। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और हमारी जो चैनल है उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहें। Good luck and all the best.